नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Pariksha Talk पर। तो दोस्तों, ग्रुप डी के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी आ चुकी है। जिन स्टूडेंट के एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे दोस्तों, उन सभी के लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी है कि रेलवे ने आप सभी को एक बार और फिर मौका दिया है अपने फॉर्म को फिर से भरने का। जी हाँ दोस्तों, रेलवे ने एक नोटिस जारी किया है आज के डेट के अंदर, जिसमें आप लोगों को modification link दिया जाएगा जिन कैंडिडेट के एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे फोटोग्राफ और सिग्नेचर के कारण, तो आप फिर से एक बार और modification link के द्वारा सिग्नेचर और फोटोग्राफ को अपलोड कर सकते हो। दोस्तों काफ़ी अच्छी खुशखबरी है उन स्टूडेंट के लिए जिनके एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे। तो दोस्तों इस नोटिस को देखने के लिए आप लोगों को आरआरबी जो भोपाल है उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आना होगा। जैसा कि हम आ चुके हैं हमारे मोबाइल के अंदर, तो आरआरबी भोपाल की जो वेबसाइट है उसको आप ओपन कर लीजिए। इस ओपन को मतलब इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद दोस्तों इसमें लिखा हुआ है साफ साफ कि 26/11/2021 को एक इंपॉर्टेंट नोटिस आया है रिगार्डिंग किसके दोस्तों, जिनके फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे। तो इस लिंक पर किसे आप क्लिक करोगे तो एक पीडीएफ फाइल ओपन होगी, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों इस पीडीएफ फाइल में साफ साफ लिखा हुआ है कि जिन कैंडिडेट के एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे तो आप वो फिर से एक बार और modification link के द्वारा फॉर्म को भर सकते हैं। दोस्तों इसमें जो पहला पॉइंट लिखा हुआ है उसमें तो साफ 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 लिखा हुआ है कि आप लोगों के जो एग्जाम जो एप्लीकेशन फॉर्म थे वो रिजेक्ट हो गए थे, किसकी वजह से, फोटोग्राफ और सिग्नेचर की वजह से। तो एक बार आपको अपॉर्चुनिटी फिर दे रही है रेलवे कि आप एक बार और अपने फोटोग्राफ और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हो। तो सेकंड पॉइंट सेकंड पॉइंट लिख रखा है कि आप अपने पास स्कैन फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपने पास रखिए, जैसे ही modification link तुरंत आएगा तो तुरंत आप लोगों को ये फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर देने हैं। दोस्तों जो तीसरे नंबर का जो ऑप्शन है वो लिखा हुआ है a link is regarded will be provided soon and official website, यानी कि दोस्तों जो लिंक है मॉडिफिकेशन का वो जल्दी आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर डाल दिया जाएगा। दोस्तों हमारा फोर्थ पोजीशन वो लिखा हुआ है कि decision of RRB regarding validity of photograph signature shall be final and binding of candidate, यानी कि दोस्तों एक बार अब जो आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है अगर इसके अंदर आप एक बार फाइनल कर दोगे तो आपको दोबारा इसके अंदर मॉडिफाई करने का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। और जो पांच ऑप्शन लिखा हुआ है इसमें candidate whose application was already accepted need not to apply again through link, यानी दोस्तों जिन कैंडिडेट के एप्लीकेशन एप्लीकेशन फॉर्म पहले एक्सेप्ट हो चुके हैं उनको आप इसके अंदर modification link के द्वारा नहीं कर सकते। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी खुशखबरी है उन स्टूडेंट के लिए जिनके एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे। तो आप जल्दी दोस्तों आप लोगों के लिए modification link डाल दिया जाएगा, तो आप तुरंत अपने फोटोग्राफ और जो सिग्नेचर है उसको फिर से अपलोड करिए। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ताकि रेलवे के रिगार्डिंग जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आप सभी तक मिल सके। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।